एक ऐसी वेबसाइट जिस वेबसाइट के ऊपर हम इमेज को रीसाइज करते हैं, मतलब इमेज हमारी बहुत ही बड़े साइज की है, उस इमेज को हम छोटे साइज में कन्वर्ट करते हैं पर क्वालिटी वही रहेगी, ठीक है। ऐसे बहुत सारे वेबसाइट हैं, वहां पर हमें हमारे इमेजेस को सबमिट करना होता है। सो गाइस, इस प्रॉब्लम के लिए हम क्या करते हैं, इमेज को रिसाइज करते हैं। तो गाइस, आज जो मैं आपको वेबसाइट क्रिएट करके दिखाने वाला हूं वो वेबसाइट इमेज रिसाइज की वेबसाइट होगी, बिल्कुल फ्री है, blogger के ऊपर है और इस पूरे के पूरे स्क्रिप्ट को मैंने रेडी किया है, मैंने डिजाइन किया है। आपके लिए मैं हर बार ऐसे ही स्क्रिप्ट फ्री में लेके आता हूँ। सो, अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन के ऊपर क्लिक जरूर करना। सो गाइस, सबसे पहले मैं कभी भी वेबसाइट को दिखा देता हूं, तो इस बार आपको डायरेक्टली वेबसाइट दिखा रहा हूं मैं, ठीक है। तो आप यहां पर देख सकते हो इमेज रिसाइजिंग, ये है हमारा हेडिंग टाइटल, सबसे बड़ा टाइटल, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर मैंने पूरी डायरेक्शन दी है, आपको यहाँ से एक इमेज को चॉइस करना है। यहाँ से इमेज को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो मेरा जो इमेज है वो मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ वो कितने एमबी का है। सो गाइस, ये मेरा एक फ़ोटो है, मेरे लड़के का फ़ोटो है। इसका जो साइज़ है वो हम सबसे पहले देख लेते हैं। तो इसकी जो साइज़ है वो 7.55 MB, ठीक है, ये साइज़ है इस इमेज की। इसे मैं सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो वो इमेज यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, इस वेबसाइट के ऊपर आ चुका है। 7.55 MB का ये इमेज है। अब ये इमेज हम डाउनलोड करेंगे इस वेबसाइट के ऊपर से। तो मैंने यहाँ से उस इमेज के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर डायरेक्टली वो इमेज डाउनलोड हो गया। अब इसे हम क्या करेंगे, ओपन करेंगे, ठीक है। तो शो इन फोल्डर के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ओके। तो अब हमने ये वाला इमेज डाउनलोड किया है, ठीक है। मैं इसकी प्रॉपर्टी चेक कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो 358 KB, कहा 7.55 MB का इमेज 358 KB के अंदर कन्वर्ट हो चुका है। सो गाइस, इस तरह से हमारी वेबसाइट काम करती है। आप इमेज रिसाइज यहाँ पर कर सकते हो, आप अपने हिसाब से इस वेबसाइट को नेम दे सकते हो। यहाँ पर मिलियन ट्रैफिक आ सकता है अगर आप इस पूरे के पूरे वेबसाइट की अच्छे से एसईओ करते हो और बहुत ही अच्छे से एक कीवर्ड रिसर्च करते हो, डोमेन नेम यहाँ पर अटैच करते हो। सो गाइस, इस वेबसाइट को कैसे क्रिएट करते हैं वो मैं आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझाने वाला हूँ। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं वो आपको सीखनी है, बस डिस्क्रिप्शन में जाके स्क्रिप्ट को डाउनलोड नहीं कर लेना, ठीक है, आपको नहीं पता चलेगा। अब मैं आने वाले वीडियोस के अंदर ये मेरी जितने भी स्क्रिप्ट है उनके अंदर पासवर्ड रखने वाला हूँ, ठीक है, क्योंकि आप वीडियो कंप्लीट नहीं देखते हो, फिर बाद में मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हो यार आपकी स्क्रिप्ट नहीं डाउनलोड हो रही, आपकी स्क्रिप्ट वर्क नहीं कर रही, तो वीडियो कंप्लीट तो देखो, उसके बाद में ही आपको पता चलेगा ना कि कैसे मैंने उसे कस्टमाइज़ किया है। बस मैंने दिया, आपने लिया और इंस्टॉल कर दिया, ऐसे मत करो, ओके। और गाइज मैंने जितने भी स्क्रिप्ट दिए हैं वो सब प्रॉपर स्क्रिप्ट है, आपको बस उसे उस वीडियो को कंप्लीट देखना है और उसके बाद में उस वेबसाइट को क्रिएट करना है। जब आप वेबसाइट क्रिएट करते हो तो एक बिजनेस की तरह क्रिएट करो, बस किया और छोड़ दिया ऐसे मत करो, कंप्लीट काम करो उसके ऊपर, महीने लगने चाहिए उस वेबसाइट के ऊपर, ठीक है। मैंने बस इंस्टॉल करने के लिए सिखाया, इसके लिए आप इंस्टॉल कर रहे हो, अरे मेरा रैंक नहीं हो रहा ब्लॉग, उस ब्लॉग को, उस वेबसाइट की प्रॉपर एसईओ करो, अच्छा डोमेन नेम लो, ठीक है। इतना होने के बाद में आपको बार-बार सर्च कंसोल में जाके इसे इंडेक्स करना है, आपको बहुत सारा काम है एक वेबसाइट के पीछे। सो गाइज अब हम इस वेबसाइट को क्रिएट करेंगे तो वो कैसे करेंगे, ब्लॉगर के डैशबोर्ड में आ जाना है और यहाँ पर आपको न्यू ब्लॉग क्रिएट करना है, ठीक है। तो मैं मेरा एक न्यू ब्लॉग क्रिएट कर लेता हूँ। सो गाइज सबसे पहले आपको एक कीवर्ड रिसर्च करना है आपके ब्लॉग वेबसाइट का, टूल वेबसाइट का। तो यहाँ पर आप जब भी टाइटल रखोगे अपने वेबसाइट का, अपने ब्लॉग वेबसाइट का, तो बहुत ही सोच समझ के आपको टाइटल रखना है। तो मैं एग्जाम्पल के लिए, डेमो के लिए कुछ भी यहाँ पर दे रहा हूँ, पर आपको बहुत अच्छे से रिसर्च करनी है, उसके बाद में ही यहाँ पर टाइटल देना है। उसके बाद मैं सिंपली यहाँ पर मैं नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करूँगा। ओके, अब यहाँ पर आपको अपने ब्लॉग चैनल का एड्रेस क्रिएट करना है और एड्रेस आप अपने कैटेगरी के नेम से ही रखोगे, तो मैं यहाँ पर रख देता हूँ। ओके, उसके बाद मैं सेव बटन के ऊपर क्लिक करूँगा। सो गाइज आपके सामने डैशबोर्ड आ जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं मेरी थीम की लिंक दे दूंगा, आपको वहां से उसे डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में उस थीम को आपको ओपन करके उसका कोड कॉपी करना है और इस कोड को हम कॉपी करेंगे, ठीक है, आपको भी कॉपी करना है। उसके बाद में आपको आना है थीम के अंदर। अब गाइज यहाँ पर आपको क्या करना है, क्लासिक थीम इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर विदाउट अ बैकअप के ऊपर क्लिक करना है। इतना होने के बाद में आपको यहाँ पर एडिट एचटीएमएल के अंदर जाना है। यहाँ पे एक कोड होगा ऑलरेडी, इसे आपको क्या करना है, कंट्रोल ए करके पूरा डिलीट कर देना है और यहाँ पर मैंने जो कोड दिया है वो यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है। नीचे आना है और ये टेस्टी ये वाली जो थीम है इसे आपको सिलेक्ट करना है, अप्लाई कर देना है। ओके, तो यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। मैं ऊपर जाऊंगा। अब यहाँ पर आपको चेंज नाव बार के ऊपर आपको जाना है, आपको जाना है और यहाँ पर इसे ऑफ कर देना है। यह आपका बाय डिफॉल्ट ऑफ नहीं रहेगा, आपको यहाँ पर ऑफ कर देना है, ठीक है। सेव कर दूंगा मैं यहाँ से। अब गाइज हम क्या करेंगे, व्यू ब्लॉक के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने इस पूरे के पूरे स्क्रिप्ट को आपको इजीली इंस्टॉल करके दिखाया है, ठीक। और गाइस ये कैसे वर्क करता है वो भी मैंने आपको बहुत ही क्लियरली समझाया है। बस इस Tool website को आपको रैंक करने के लिए इसका अच्छे से एसईओ करना है, इस पूरे के पूरे इमेज Tool website का कीवर्ड रिसर्च करना है आपको बहुत ही अच्छे से, और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर डॉट कॉम ही डोमेन अटैच करना, तभी ये वेबसाइट रैंक हो सकती है बहुत ही अच्छी तरह से, ठीक है। सो गाइज अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कर सकते हो, मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं ज़रूर रिप्लाई दूंगा। वैसे कमेंट बॉक्स के ऊपर मैं रिप्लाई ज़रूर करता हूँ। अगर गाइज आपको कुछ डाउट हो तो ज़रूर मुझसे पूछना, ऐसे नहीं सोचना कि यार ये रिप्लाई नहीं देता। सो आप मेरे सपोर्टर हो, आपके वजह से मेरा चैनल है। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। So bye bye.